अस्सलाम वालेकुम उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छे से हूँ। ये किचन में मैं आ गई हूँ करीब ये सुबह का छः बज रहा है तो मैंने सोचा कि आज मैं अपने मॉर्निंग का शॉर्ट क्लिप शेयर करूँ। इधर मेरी गर्मा गर्म चाय बन रही है। मेरी शुरुआती चाय से होती है, लेकिन मेरे किचन के आने से तकरीबन एक घंटा पहले ही मैं उठ जाती हूँ तो मुझे जो पढ़ना लिखना रहता है मैं पढ़ लिख लेती हूँ, गर्म पानी वगैरह पी लेती हूँ तो उसके बाद मेरी शुरुआत जो है चाय से होती है। तो इधर मेरे चाय हो गए हैं, ब्रेड बच्चों के लिए ब्रेड मक्खन मैंने टोस्ट करना स्टार्ट कर दिया है और इब्राहिम का भी लंच बनाना है मुझे। स्कूल में उसके फाइव डेज़ जंक फ़ूड बिल्कुल अलाउड नहीं है, लेकिन फ्राइडे को स्पेशली अलाउ रहता है तो वो बहुत खुश हो जाता है। इधर मैं उसको लंच में जो है पास्ते को ट्विस्ट करके मैं दे रही हूँ। ये सिंपली मैंने इसको बॉयल किया है और कांडी को, कांडी में मैंने इसको डाला है। उसके ऊपर मैंने जो है पिज़्ज़ा सॉस को डालूँगी। उसके बाद मैं कैप्सिकम और चॉप्ड अनियन को डालकर उसके ऊपर मैं क्रश किए हुए चीज़ को डालूँगी। फिर उसको मैं टैप करूँगी ताकि आपका जो चीज़ है वो कहीं इधर उधर गिरे ना। अब मेरे पास तो ओवन तो है नहीं कि मैं सीधे जो है बेक करने के लिए या मेल्ट करने के लिए डायरेक्ट डाल दूँ, मेरे लिए वही पुराना अपना तवा है। हाँ, कुछ डिशेस ऐसी होती है कि मैं शेयर करना चाहती हूँ लेकिन विदाउट ओवन बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं होता है। बस दुआ कीजिए कि जल्दी से मेरे पास वो जो है चीज़ें आ जाए जिससे मैं और भी रेसिपी आप सबसे शेयर करूँ। तो इधर जो है आप देख रहे होंगे कि मैंने जो है स्टिक पे सॉस लगा दिया है, फिर उसके ऊपर मैंने जो है चीज़ लगाना भी स्टार्ट कर दूँगी। तो बहुत मतलब अच्छा लगता है आपसे मैं अपनी कुछ चीज़ों को शेयर करती हूँ, आप मुझे पसंद भी करते हैं, बहुत से लाइक्स भी आते हैं, माशाअल्लाह जो है सब्सक्राइबर्स वगैरह भी मेरे इंक्रीज़ हो रहे हैं, तो मतलब बहुत ही हौसला बढ़ता है। ये मेरा नया चैनल है, ऐसे तो मैंने लास्ट ईयर स्टार्ट किया था लेकिन कुछ रीज़न की वजह से मैं ज़्यादा मतलब एक्टिव नहीं हो पाती थी, तो इसलिए मैंने इधर फिफ्टीन अगस्त से स्टार्ट किया है। उस हिसाब से माशाअल्लाह बहुत सारी इंक्रीज़ेस हो रही हैं। बस आप इसी तरह मुझसे मोहब्बत और प्यार करते रहिए ताकि मैं अच्छी अच्छी रेसिपीज़ और अपनी कुछ कुछ रूटीन्स को शेयर करूँ। अब इधर मैंने जो है तवे पे स्टैंड को रख लिया है। मेरे पास एल्युमिनियम फॉल जो था वो ख़त्म हो गया था। एल्युमिनियम फॉल क्या होता है ना, उसको लेकर आप तवे पर पहले आप बिछाइए, उसके बाद स्टैंड रखिए, फिर आप स्क्यूवर्स लगे पास्ते को आप स्टीम करके चीज़ को मेल्ट होने के लिए रख दीजिए। ये बहुत ही टेस्टी बनता है, यकीन बता रही हूँ कि मैंने भी, भी जब फ़र्स्ट टाइम इसको बनाया था तो मुझे बहुत पसंद आया था, तो मैंने सोचा था कि मैं इसको ज़रूर शेयर करूँगी। अब इधर जो बचे हुए क्रशेज़ हैं वो मैंने सोचा कि जो है बच्चों को तो मैंने दे दिया, लेकिन मुझे खुद मन करता है कुछ ऐसा कुछ खाने का, तो मैंने इधर जो है चीज़ सैंडविच बना दिया है। सिंपल है, वही क्रश किया हुआ जो है कैप्सिकम और अनियन को मैंने डाला है और क्रीम को भी इसमें आप डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें जो है चीज़ को डाला है। फिर इसको लेयर बाय लेयर में रख कर सीधे मैं टोस्ट होने के लिए रख दूँगी। क्रिस्पी बनता है, बहुत अच्छा बनता है, लेकिन मैं अभी इसको बिल्कुल नहीं खाऊँगी, करीब एक आध घंटे बाद खाऊँगी। लेकिन मैंने सोचा कि लो इसको भी इसी हाथ में शूट करके आपसे शेयर कर लेती हूँ। तो बहुत ईजी होता है ये सब बनाना, बस थोड़ी सी टेक्निक्स का यूज़ करना होता है। अब ये देखिए मैं इसको जो पिज़्ज़ा कटर से कट कर रही हूँ ना, पता है एकदम क्रिस्पी क्रंची आवाज़ आ रही है, बिल्कुल मेल्ट होता है, बहुत ही बढ़िया ये बनता है। अब ये देखिए कितना चीज़ी सा बना हुआ है पास्ता मेरा। ये चीज़ी जो है सैंडविच बहुत ही awesome. Like and share please.